नमस्कार, मैं डॉक्टर गिरिश कुमार तिवारी, डियलेट कारिक्रम के इस चर्चा सत्र में आप सभी दर्शकों का स्वागत करता हूँ आज के हमारे चर्चा का विशय है भासा शिक्षण की प्रत्यक्ष विधी भासा शिक्षण की अनेक विधियों में से एक विधी है प्रतक्ष विधी इस विधी से हमारा आशय उस विधी से है जिसमें द्वितिये भाशा का शिक्षण उसी भाशा के माध्यम से किया जाता है जैसे यदि किसी विद्यार्थी को हमें जापानी भाशा शिखाना है तो हम उसे जापानी भाशा की शिक्षा जापानी भाशा में ही देंगे यथा कक्षा में प्रवेश करते ही विद्यार्थी एवं शिक्षक एक दूसरे का अभिवादन करते हैं ये हमारी संस्कृती या सभ्यता का परिचायक है कि जैसे ही शिक्षक कक्षा में प्रवेश करता है विद्यार्थी शिक्षक का अभिवादन करते हैं ये उनकी मात्री भासा या जो अनुदेशन की भासा होती है अर्थात जो शिक्षन का माध्यम है जो भासा उस भासा में किय अब यदि हम प्रत्यक्ष विधी से भाशा का शिक्षण कर रहे हैं तो उस समय विद्यार्थी एवं शिक्षक दोनों को एक दूसरे का अभिवादन सीखी जाने वाली भाशा में ही करना होता है यदि यह भाशा जापानी है तो कक्षा कक्ष में प्रवेश करते ही दोनों एक दूसरे को ओहायो गुजाई मास कहेंगे जिसका अर्थ होता है गुड मॉनिंग इस प्रकार इस विदी में विद्यार्थी का सीखी जाने वाली भाशा से प्रत्यक्ष संपर्क अस्थापित होता है इसी कारां से यह विदी प्रत्यक्ष विदी कही जाती है अता भासा शिक्षण की वह विधी जिसमें विद्यार्थी अन्य भाशा को प्रत्यक्ष संपर्क के माध्यम से सीखता है जैसे कि वह अपनी मात्री भाशा को सीखता है प्रत्यक्ष विधी कहलाती है इस विधी का प्रयोग व्याकरण अनुवाद विधी की प्रतिक्रिया के फल स्वरूप शुरू हुआ होता ये था कि व्याकरण अनुवाद विधी में हम किसी भी अन्यभासा को व्याकरण के नियमों को पहले पढ़ाते थे फिर उसका अनुवाद करके विद्यार्थी की मात्री भाषा में उसे बताया जाता था है ऐसा माना जाता है कि 19-वी सताब्दी के अंतिम दशक एवं 20-वी सताब्दी के प्रारंविक वर्षों में भाषा विज्ञान येवं भाषा शिक्षण के शत्र में उल्लेखनिये प्रगती हुई और इसी के परिराम स्वरूप भाषा शिक्षण में प्रत्यक्ष विधी का प्रचलन शुरू हुआ है जिसमें हम किसी भी भाशा को उसी भाशा के माध्यम से शिखाना शुरू की है जैसे हमने उदारन दिया कि यदि हमें कख्षा कख्ष में अभिवादन करना है तो हम जो भी भाशा सीख रहे हो अगर जापानी सीख रहे हो तो हम ओहायो गोजाई मास कहते हैं अगर हम Chinese सीख रहे हैं तो हम निहाओ कहेंगे, अगर हम French सीख रहे हैं तो हम बौजूर कहेंगे, इस तरीके से हम उसी भासा के माध्यम से उस भासा को सीखने का प्रयास करते हैं और यही विधी प्रत्यक्ष विधी के रूप में जानी जाने लगी अब इस विधी के प्रयोग के पीछे जो मानेता कारे करती है, यानि विध्वानों ने जो तर्क दिये इस विधी के प्रयोग के पीछे, वो यह है कि जिस प्रकार से विध्यार्थी अपनी मात्री भासा को प्रत्यक्ष संपर्क द्वारा सीख लेता है उसी प्रकार वह अन्य भाशा को भी प्रत्यक संपर्क के द्वारा सीख सकता है मात्री भाशा सीखने के लिए विद्यार्थी को कहीं जाना नहीं पड़ता है वो अपने वातावरण में, अपने परिवार में, अपने पासप़ोस से अंतर क्रिया करता है जिसमें निरंतर उसका अपनी मात्री भाशा से संपर्क बना रहता है और उस संपर्क के कारण वह विद्यार्थी अपनी मात्री भाशा को सीख लेता है इसी प्रकार से यदि विद्यार्थी अन्य भाशा जो की वो सीख रहा है उस भासा के निरंतर संपर्क में रहे तो वह उस अन्य भाषा को भी सीख सकता है उस अन्य भाषा से संबंधित जितने भी भाषाई कौशल होंगे उसको वो सहजता से सीख सकता है और अपने व्योहारिक जीवन में उसका प्रयोग कर सकता है प्रत्यक्ष विधी की प्रक्रिया अर्थात कैसे हम इस विधी के द्वारा भासा सीख सकते हैं या भाषा का शिक्षण कर सकते हैं हाला कि कोई ऐसी निश्चित प्रक्रिया हमें नहीं मिली है या किसी निश्चित प्रक्रिया की बात विद्वानों द्वारा नहीं की गई है कि इसी प्रक्रिया के तहत प्रत्यक्ष विधी के माध्यम से भाषा शिक्षन किया जाना चाहिए लेकिन अपनी सुविधा के लिए या हम कहले कि इस विदी को समझने के लिए इस प्रक्रिया को निम्नुवत समझा जा सकता है सरो पर्थम हम सीखी जाने वाली भासा या जो द्वितिय भासा है जिसे की विद्यार्थी सीख रहा है उसके ध्वनियों वरन माला येवं लिपी को सिखाते हैं क्योंकि ध्वनी किसी भी भाशा के सबसे छोटी इकाई है और इसको जाने बीना भाशा को सीखना असंभव है या हम यूं कहले कि ध्वनी को जाने बीना हम भाशा शीखने की कलपना ही नहीं कर सकते है अब हर एक भाशा की अपनी ध्वनी है कुछ ध्वनिया तो सारी भाशाओं में पाई जाती है लेकिन कुछ एक ध्वनिया भाशा विशेश की होती है जो एक भाशा में हो सकती है तो दूसरे भाशा में अनुपस्थित हो सकती है अब जिस भाशा को हम विद्यार्थी को सिखा रहें पहले हम उनकी सारी ध्वनियों को बताते हैं उन्हें वर्ण माला में कितने वर्ण है और किन वर्णों से किन ध्वनियों का प्रतिनिधित होता है ये बताते हैं लिपी क्या है उस भाशा को लिखने की क्या लिपी है कैसे हम लिखते हैं वो लिपी बाएं से दाएं चलती है उपर से नीचे चलती है इन सारी चीजों को हम उसे बताते हैं जैसे मैंने जापानी भाशा का उधारा दिया तो अब जापानी भाशा में तीन लिपियां एक साथ काम करती है यानि अगर हमें जापानी भाशा में किसी वाक्य को लिखना है तो हमें उस भाशा की तीनों लिपियों का ज्यान होना चाहिए क्यों? क्योंकि जो शब्द जापानी भासा के मूल शब्द है उनको लिखने के लिए एक लिपी है जो शब्द किसी दूसरी भासा से लिए गये है उसको लिखने के लिए दूसरी लिपी है और एक चित्रात्मक लिपी जिसे की कांजी कहा जाता है उसका भी प्रयोग हम करते हैं जिसमें कुछ चित्र होते हैं और हर एक चित्र का अपना एक अर्थ होता है तो उस अर्थ का प्रतिनीधित्तो करने के लिए हम उस चित्र को उसमें शामिल करते हैं इस प्रकार से हम एक साथ तीन लिपियों को लेकर जो क्रमसा हीडा गाना, काता काना और कांजी है इन तीन लिपियों को लेकर हम एक साथ चलते हैं तो अब बीना ध्वनी, वर्ण माला और लिपी के ग्यान के तो जापानी भाषा में आगे बढ़ना ही संभो नहीं है और इसी प्रकार की इस्थिती अन्य किसी भी भाषा के साथ होती है हम अंग्रेजी को ही ले ले तो अगर हमें अंग्रेजी वर्ण माला के वर्णों का ज्यान नहीं है, उसकी ध्वनियों का ज्यान नहीं है किस ध्वनी को हम किस वर्ण के माध्यम से बताते हैं इसका ज्ञान नहीं है तो हम अंग्रेजी भाशा नहीं सीख सकते हैं इसके पश्चात विभिन वस्तुओं और कारियों के संदर्भ में शब्दों, वाक्यांसों एवं वाक्यों का प्रयोग सिखाया जाता है अर्थात किस वस्तु के लिए या किस कारे के लिए कौन से शब्द का या कौन से वाक्यांस का या किस वाक्य का हम प्रयोग करेंगे ये इस विधी द्वारा भाशा शिक्षन के दूसरा सोपान या दूसरा पढ़ाव होता है इसके बाद किसी विशेश परिस्थीती पर आधारित मौखिक वार्तालाप कराया जाता है अर्थात जब हम ध्वनियों, वर्णमाला, लिपी, शब्द, वाक्यांश, वाक्यादी का ज्ञान प्रदान कर देते हैं तब हम विद्यार्थी को मौखिक अव्यक्ति करना सिखाते हैं अर्थात उसे हम बोलना सिखाते हैं और उसके लिए हम एक कृत्रिम परिस्थीती विद्यार्थी को देते हैं जैसे अगर आप रेल्वे काउंटर पर गए टिकट बुक कराने के लिए और आपके सामने रेल्वे क्लर्क, बुकिंग क्लर्क है और आप काउंटर पर है, तो जो आप दोनों के बीच में बात चीत होगी, उसमें आप कैसे बात करेंगे, क्या बात करेंगे, या प्रिंस्पल के ओफिस में आपको किसी बात की सूचना देनी है, आप स्टूडेंट है और आपके सामने आपके प्रिंस्पल बैठे हुएं, प्रधाना चैर्य बैठे हुएं, तो आप कैसे बात करेंगे, इन सारे कृत्रिं परिस्थीतियों पर आधारित मौकिक वार्थालाप कर आया जाता है विभिन परिस्थीतियों में भाशा का मौखिक रूप से व्योहार करना सिखाने के लिए हम प्रत्यक्ष वस्तूं के चित्र तथा चित्र श्रिंखलाओं का भी प्रयोग कर सकते हैं या प्रयोग किया जाता है जैसे हमें उस भाशा के किसी शब्द को बताना है जो वर्भ है अर्थात जो क्रिया है किसी काम के होने को बताती है जैसे जापानी भाशा में टू वर्क के लिए होता है हाताराकी मास अब अगर हमें ये बताना है कि हाताराकी मास मेंस टू वर्क तो हम एक छोटा सा पोश्टर बना कर किसी व्यक्ति को काम करते हुए दिखा सकते हैं और वहाँ उपर लिख सकते हैं हातारा की मास अर्थात हातारा की मान्स means to work तो वो चित्र विद्यार्थी अपने मस्तिस्क में संजो लेता है कि काम करने के लिए हमें इस सब्द का प्रियोग करना है या इस शब्द के माध्यम से हम ये बता सकते हैं कि काम करना होता है ऐसे ही हम अन्य शब्दों के लिए भी या अन्य परिश्थीतियों के लिए भी चार्ट बना सकते हैं हम पोश्टर्स बना सकते हैं हम चित्र बना सकते हैं और विद्यार्थीयों को दिखा सकते हैं ताकि विद्यार्थी उसको अपने मस्तिस्क में संजो ले प्रारंब में विद्यार्थी आध्यापक द्वारा प्रियुक्त वाक्यों का अनुकरन करता है अर्थात वो जो शिक्षक कहता है उसको दोहराता है उसकी नकल करता है और आगे चलकर प्रत्यक्ष वस्तूओं तथा प्रत्यक्ष संदर्ब की सहायता से या यूं कहले कि अपने जीवन की वास्तविक परिस्थीतियों में वह भाशा का प्रियोग करना सीख लेता है कि कैसे वह भाशा का प्रियोग वास्तविक परिस्थीति आने पर करेगा किन वाक्यांस्च का प्रयोग करेगा किन शब्दों का प्रयोग करेगा आदि-आदि इस क्रम में मात्री भाषा का प्रयोग बिल्कुल ही नहीं किया जाता है अर्थात चात्रों को या विद्यार्थियों को वास्तविक परिवेश में ही सोचने और भाषा के प्रियोग का उसर दिया जाता है आप जिस भाशा को सीख रहे हैं उसी भाशा में ही आपको सोचना है और उसी भाशा में ही आपको अपने विचारों को अभिव्यक्त करना है इससे लाब ये होता है कि विद्यार्थी के मस्तिस्क में या विद्यार्थी का मस्तिस्क उस भाशा में सोचने के लिए आदी हो जाता है अभ्यस्त हो जाता है और उसके वागेंद्रिये एवं स्रोनेंद्रिये अर्थात उसकी कान एवं उसके मुक जो है उस भाशा को सुनने ये उस भाशा के शब्दों के उच्चारण के लिए अभ्यस्त हो जाते हैं प्रत्यक्ष विदी की विशिष्टाइं अब कोई भी विधी अपने आप में पुर्ण नहीं होती है उसकी कुछ विशेष्टा होती है, तो उसकी कुछ कमी भी होती है या उसकी कुछ सिमाय भी होती है तो पहले हम इस विधी की जहां कि हम प्रत्यक्ष रूप से भाशा के संपर्क में रहते हैं और प्रत्यक्ष संपर्क के कारण ही हम उस भाशा को सीख पाते हैं इस विधी की विशेस्ताओं पर पहले हम चर्चा करते हैं इसकी पहली विशेष्टा है, सीखी जाने वाली भाषा का शिक्षन उसी भाषा के माध्यम से किया जाता है अर्थात, जो भाषा हम सीख रहे हैं, उसको उसी भाषा के माध्यम से ही सीख रहे हैं ऐसा नहीं कि अंग्रेजी सीखनी है तो हिंदी माध्यम से सीख रहे हैं या संस्कृत सीखना है तो हिंदी माध्यम या अंग्रेजी माध्यम से सीख रहे हैं संस्कृत सीखना है तो संस्कृत माध्यम से सीख रहे हैं अंग्रेजी सीखना है तो अंग्रेजी माध्यम से सीख रहे हैं, जापानी सीखना है तो जापानी माध्यम से सीख रहे हैं, जो भासा सीखना है उसी माध्यम से उसे सीख रहे हैं इसके परियाम सरुप लाव यह होता है कि शब्दों तथा वाक्कियों का अर्थ प्रत्यच भासाई संदर्ब पर आधारित होता है और विद्यार्थी उस भाशा के सब्दों के अर्थ को संदर्ब सहित ग्रहन कर लेता है जैसे आंगल भाशा का एक सब्द है आउल जो ब्रिटिस इंगलिश में यानि कि जो अंग्रेजी इंगलैंड में और भारत में बोली जाती है उसमें कुछ और अर्थ देता है और जो अंग्रेजी अमेरिका में बोली जाती है वहां कुछ और अर्थ देता है British English में एक पक्छी के रूप में उसका अर्थ उल्लू होता है और एक संकेत के रूप में उसका अर्थ बेवकूफ इंसान या बेवकूफ आदमी के रूप में लिया जाता है लेकिन American English में इसका अर्थ एक पक्छी के रूप में तो उल्लू ही होता है लेकिन एक संकेत के रूप में इसका अर्थ एक होशियार आदमी, एक बुद्धिमान आदमी होता है अब यदि व्यक्ति ब्रिटिस इंग्लिश के माध्यम से अमेरिकन इंग्लिश को सीख रहा है तो वो शायद इस सांस्कृतिक अर्थ को, इस संदर्व संबंधित अर्थ को वो न जान पाए लेकिन यदि वो अमेरिकन इंग्लिश को या अमेरिकन आंग्लिश को अमेरिकन इंग्लिश के माध्यम से ही सीख रहा है तो वो इस संदर्भोचित अर्थ को भी जानेगा और उसका उसी संदर्भ में प्रयोग करेगा दूसरा लाव ये होता है कि विद्यार्थी के श्रवनेंद्रिये एवं वागेंद्रिये उस भाशा के शब्दों के लिए अभ्यस्त हो जाते हैं जिससे विद्यार्थी का श्रवन कौशल यम वाचन कौशल बहुत अधिक विक्सित हो जाता है इस विधी की दूसरी विशेषता यह है कि यह व्याक्रणिक नियमों को कंठस्त करने तथा अनुवाद पर बल देकर भासा अधिगम को नीरस नहीं बनाता है यहाँ पर रटने जैसी कोई बात नहीं होती है जिसे की नीरस्ता हावी हो जाए भासा के साथ विद्यार्थी का प्रत्यक्ष संपर्ख होता है अर्थात विद्यार्थी उस भासा को जीता है और उस संपर्ख तथा व्योहार से ही भासा के प्रयोग की कुशलता उस विद्यार्थी में उत्पन हो जाती है और जब एक बार उस भासा की समझ विद्यार्थी के मस्तिस्क में हो जाती है विद्यार्थी उस भाष्या की सनरचना को समझ लेता है तो स्वता ही उस भाष्या के व्याक्रल को समझने लगता है इस विधी में सीखी जाने वाली भाष्या का वास्तविक प्रयोग किया जाता है इस प्रकार विद्यार्थी, संदर्व के अनुसार, शब्दों का प्रियोग करना सीख जाते हैं और उनके अर्थ से परचित हो जाते हैं चुकि प्रत्यक्ष्विधी, स्वाभाविक और क्रित्रिम दोनों परिवेश में भाषा शिक्षण की योजना प्रस्तूत करती हैं अता इसमें दिन प्रति दिन के जीवन में प्रियुक्त भाषा एवं वाक्य संदर्चनाओं के प्रियोग पर विशेश बल दिया जाता हैं कुछ और होती है और जो भाषाई संदर्चना हम अपने व्यावारिक जीवन में प्रियोग करते हैं उसकी वाक्य संदर्चना अलग होती है इसका एक सामाने सा उदारन है अक्षर हमने लोगों को ये कहते हुए पाया है कि देखो लाश जा रही है अब अगर एक व्यक्ति म कि देखो लाश ले जाई जा रही है लेकिन हम अपने व्यावारिक जीवन में प्रियोग करते हैं कि देखो लाश जा रही है और इस वाक्य को कहने वाला भी समझ जाता है और सुनने वाला भी समझ जाता है कि कोई व्यक्ति मृत हो गया है और अंतिम संसकार के लिए उसकी लाश को उसके निस्प्राण सरीर को ले जाया जा रहा है। इस प्रकार सीख्यूई भाशा पुस्तकिय भाशाना होकर विभिन्य प्रकार की परिस्थीतियों से संबंदित व्यवाहरिक भाशा हो जाती है। भाशा के प्रत्यक्ष संपर्क द्वारा विद्यार्थी बिना अपनी मात्रि भाशा में अनुवाद किये ही भाशा में नहित संस्कृतिक विशेशताओं से ओगत हो जाता है। क्योंकि वो उस भाशा से निरंतर संपर्क में है और एक भाशा एक संस्कृति विशेश की परिचायक होती है। वो एक संस्कृति के तत्वों का प्रतिनिधित्व करती है। तो जब हम किसी भाशा से निरंतर संपर्क में बने राते हैं। तो हम उस भाशाई संस्कृति के तत्वों को जान लेते हैं, उसको समझ लेते हैं। हमें फिर उसे अपनी मात्री भाशा में अनुवाद करने की आवश्यत्ता नहीं होती है। अर्थात, विद्यार्थी प्रत्यक्ष संपर्क के आधार पर भाशा के सांस्कृतिक पक्ष से परिचित हो जाते हैं। इस विद्यार्थी की एक अन्य विशेष्ता यह है कि सिख्षक एवं विद्यार्थी दोनों यहां शक्रिये रहते हैं। इस विद्यार्थी में व्याक्रण का ज्यान रटवाकर नहीं कराया जाता है, बलकि सहज रूप में भाशाई प्रयोगों के अभ्यास द्वारा विख्षित किया जाता है। विद्यार्थी को स्वैम भाशा में नहित नियमों को पहचानने तथा उनका सामान्नी करन करने के लिए प्रेरित किया जाता है। इस प्रकार विद्यार्थियों को व्याक्रानलिक नियमों की जानकारी भाषा के वास्तविक प्रयोग के आधार पर प्राप्त होती है उन्हें रटने की आवश्यक्ता नहीं पड़ती है ये तो इस विधी की विशिष्टाओं की बात हो गई लेकिन इस विधी की कुछ सीमाय भी है अब थोड़ी चर्चा हम उस पर करते हैं इस विधी की सबसे बड़ी आलोचना इसकी मानिता है यह विधी मानती है कि द्वितिय भाषा अधिगम एवं मात्री भाषा अधिगम एक समान प्रक्रिया है जो की भ्रामक है गलत है मात्री भाषा अधिगम और द्वितिय भाषा अधिगम कभी भी एक समान प्रक्रिया नहीं हो सकती है क्योंकि मात्री भाषा अधिगम की जो स्वभाईक परिस्थीती होती है वो विद्यार्थियों को मिलती है, लेकिन द्वितिय भाषा अधीगम के लिए हम उस परिस्थीती का निर्मान नहीं कर पाते हैं, तो हमें उसके लिए भिन विधी का शहारा लेना पड़ता है, हमें भिन प्रक्रिया अपनानी पड़ती है, तो ये दोनों एक समान कभी भी न नहीं हो सकती है, ये विधी मानती है कि जिस प्रकार मात्री भाषा में वस्त्वों एवं परिस्थीतियों के प्रत्यक्ष संपर्क द्वारा विद्यार्थी मात्री भाषा पर अधिकार प्राप्त कर लेता है, उसी प्रकार वह द्वितिय भाषा में भी कर लेगा, यह सोच नहीं बिल्कुल गलत है मात्री भाशा अधिगम तथा द्वितिय भाशा अधिगम में परिवेश गत अंतर होता है अता यह मान्यता अंशता तो सत्य हो सकती है लेकिन पुर्णता कदापी नहीं तो यह मान्यता ही इस विधी की सबसे बड़ी आलोचना या सीमा है मात्री भाशा का निशेद पुर्ण रूप से करने के कारण चुकि इस विधी में मात्री भाशा का प्रियोग बिल्कुल ही नहीं किया जाता है इसलिए इसका पुर्ण रूपेर निशेद करने के कारण अधिगम में विलंभ होता है क्योकि प्रारंभ में विद्यार्थी अन् पहाशा को नहीं समझ पाता है। इसके अलावा यानि विलंब के साथ साथ इसमें विद्यार्थी को बहुत अधिक शक्ति एवं समय व्याय करना पड़ता है। अभ्यास नहीं कराया जा सकता है, जो कि उनके भाशाई दक्षता के विकास के लिए बाधक है। इस विधी में विद्यार्थियों को व्याकरण के नियमों का स्वयम निर्धारण एवं शामानी करन करना पड़ता है। यह कार्य इतना आसान नहीं है कि प्रतियक इसे कर ले। सामान्य मानसिक योगेता रखने वाले विद्यार्थी नियम निर्धारण में तथा सामानी करन में असमर्थ रहते हैं। केवल तिप्र वुद्धी के छात्र ही इस कारे में सफल हो पाते हैं। अता यह विधी अधिक उपयोगी नहीं है। यह विधी सिर्फ विध्यार्थियों के लिए ही नहीं बलकि सिक्षकों के लिए भी स्रमशाध्य है। क्योंकि भासा शिक्षण के लिए वांचित परिवेश का निर्माल करना पड़ता है। और वस्तु के अभाव में यानि संसाधनों के अभाव में अध्यापक को अपनी सूझ-भूज के आधार पर ही अध्यापन के लिए उप्युक्त सहायक सामग्री या उप्युक्त परिवेश का निर्माल करना पड़ता है। जिसमें शिक्षकों को काफी समय देना पड़ता है। और साथी साथ कठिनाई का भी सामना करना पड़ता है। तो यह शिक्षकों के लिए भी यह समय साध्य एवं श्रम साध्य है अब यदि इन सीमाओं पर ध्यान रखा जाए तो यह भी कहा जा सकता है कि यह विधी अपूर्ण है चुकि इस विधी में श्रवन एवं वाचन पर अधिक बल दिया गया है इसलिए इस विधी के द्वारा भाशा शिक्षण करने पर विध्य धो पाता है इस प्रकार यह कहा जा सकता है कि यद्यपी भाशा शिक्षण की प्रत्यक्ष विधी व्याकरन अनुवाद विधी की तुल्ना में अधिक उप्योगी है लेकिन यह भी अपने आप में पुर्ण नहीं है इसकी भी अपनी सीमाएं है इन सीमाओं के कारण यह वि शिक्षण के लिए इस विधी का प्रियोग ना के बराबर हो रहा है तो विध्यार्थियों आज हमने जाना कि भाशा शिक्षण के प्रत्यक्ष विधी से क्या आसे है प्रत्यक्ष विधी की माननेता क्या है प्रत्यक्ष विधी की विशिश्ताएं एवं सीमाएं क्या क्या झालब है